इस वक्त बंगाल को ले करके बीचेपी की प्रेस कॉन्फरेंस सामने आ रही है सिधा रूप करते हैं थैंक्स टू टीमसी जिस प्रकार की हिंसा हो रही है वो अपने आप में अप्रत्याशीत है इस से पहले कभी इस प्रकार की हिंसा ना हम ने कभी देखा था ना किसी चुनाव में सुना था चुनाव और हिंसा आज बंगाल में परियायवाची शब्द बने हुएं और बंगाल में ये कोई पहली बार हो रहा हो ऐसा विशाय भी नहीं इस बार के पंचायत के चुनाव जो की अभी आठ जुलाई को संपन्न हुए आज काउंटिंग चल रहा है आज अकबारों में हर जगह ये खबर छपी है कि लगभग 45 लोग आज तक जब से नोमिनेशन आरंब हुआ है और काउंटिंग अभी चल रहा है लगभग 45 लोगों की हत्या की जा चुकी है 45 पीपल have died as of today as far as the पंचायत elections of 2023 in West Bengal is concerned आप याद करिये इससे पहले के असम्बली चुनाव 2021 में लगभग 52 लोगों की 52 लोगों की हत्या हुई थी 52 पीपल had died in the assembly elections during Bengal 2018 के पंचायत के चुनाव में 23 लोगों की हत्या हुई थी चुनावी हत्या और उससे पहले 2013 के बंगाल के पंचायत के चुनाव में 15 लोगों की हत्या हुई थी 2013 में 15 लोग 2018 में 23 लोग और 2023 जो वर्तमान का पंचायत कुनाव चल रहा है उसमें 45 लोगों की हत्या उत्तरोतर दिन प्रती दिन लोकतंत्र किस प्रकार दम तोड़ रहा है बंगाल में यहां आपके सामने पेश है संख्यावत पेश है बंदुगन के वल हत्याएं नहीं आप अगर अकबार पढ़ेंगे तो जिन शब्दों का प्रयोग सर्वाधिक किया गया है बंगाल के पंचायत के चुनावों को लेकर वो शब्द है फाइरिंग गोली बारी बॉम्बिंग बंबारी बोगस वोटिंग रिगिंग मत पेटियों का जलाना मत पेटियों को फेकना कोई तलाब में फेक रहा है मत पेटियों को तो कोई वोट रिगिंग करके किस प्रकार से जिता जा सकता है टीमसी उस प्रैत्न में उस यतन में लगी है जिस डेमोक्रसी में जिस लोकतंत्र में फाइरिंग बॉमिं हत्या रिगिंग ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है उस लोकतंत्र का क्या वजूद है आप जड़ा सोच के देखें मंदुगन आप सभी जानते हैं कि जहां तक भारती जंता पार्टी का सवाल है हमने लगभग छे हजार पोलिंग बूथों पे री पोलिंग का डिमांड किया कि आप सही तरीके से तटस्त होकर केंद्रिय बल्ग के साथ सेंट्रल फोर्सेस के साथ चुनाव कराईए सेंट्रल फोर्सेस तो गई मगर डेप्लॉयमेंट जो सेंट्रल फोर्सेस के हुए उनका ठीक तरह से डेप्लॉयमेंट राज्य की सरकार ने नहीं किया जो सेंसिटि है कि राज्य सरकार किस प्रकार से एक प्रायोजित रूप से इन हत्याओं को अंजाम दे रही थी यह एक state sponsored murder है यह जितने लोग मारे गए हैं यह प्रायोजीत है this is not accidental this is state sponsored murder of democracy in West Bengal और केवल राजनेतिक party ही sponsor कर रही है ऐसा नहीं institutionalization संस्थागत murder है अर्थात इसमें police प्रसाशन से लेकर जो district अधिकारी होते हैं और जो प्रसाशनिक अधिकारी होते हैं वो सब सम्मलीत हैं एक तरह से सबके मिली भगत से यह state sponsored institutionalized murder आज West Bengal में हो है आप सोच के देखिए 21 सताबदी में भारतवर्श बैठा हुआ है मैं भी social media में हूँ आप भी social media में है आज कल कुछ छुपता नहीं है जब हम social media और Facebook में देखते हैं एक के ऊपर एक लद करके dead body को ट्रक से या बस से उतारा जा रहा है और status में डाला जा रहा है किसी के हाथ मुड़े हुए हैं किसी के को वोट नहीं कर रहे हैं और ये कोई केवल भारतिय जनता partY के कारे करताओं का MARDER नहीं है इसमें कांगरेसी भी हैं इसमें Communist Party के लोग भी हैं इसमें बाकी पार्टी के लोग भी हैं ऐसे लोग भी हैं जिनका राजनिति से कोई लेना दिरा नहीं है वो केवल voting करने जा रहे हैं ऐसे लोगों की हत्या हुई है जब इस प्रकार का दृष्य सोशेल मीडिया और फेस्बुक में हम देखते हैं तो मैं कई बार सोचता हूँ कि अगर यही दृष्य कोई भाजपा साशित राज्य से आ रहा होता तो हाकार मंज यह सारे नेता यह जो हाथ पकड़ पकड़ के कभी बेंगलूर में खड़े होते हैं तो कभी किसी और राज्य में खड़े होते हैं महा ठकबंदन का द्रिष्य दिखाते हैं कहहां है वे सारे मेता कह यह लालू प्रशाद या दव कहाल है नितीष father कहां है वो मुहबबत की दुकान खोलने वाले राहूल गांदी कहां है ये सारे महा ठगबंधन के नेता एक के मुह से एक शब्द नहीं निकला है एक शब्द नहीं निकला है राहूल जी कहां है आपकी मुहबबत की दुकान का कोई जिकर नहीं है आप तो पूरे हिंदुस्तान में मुहबबत की दुकान खोलना चाहते थे मैं बताता हूँ राहूल जी आप आज मुहबबत की दुकान के विशे में बात इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपके आकांग्शाओं का मेगा मॉल खुला हुआ है the mega mall of your ambition you want to become the ruler of this country by hook or by crook कैसे भी मैं सत्ता सीन हो जाऊं मैं सत्ता रूड हो जाऊं और अगर हमारे लोग हत्या कर भी रहे हैं तो कोई बात नहीं है वहां मुहबबत की दुकान के अवश्यक्ता नहीं है यह मुहबबत की दुकान और मुहबबत के दुकान की फर्मान यह केवल उन्हीं जगा अवश्यक है जहां मोदी जी पे और भारती जंता पार्टी पे प्रहार किया जा सकता है कोई बात नहीं अगर कांग्रेस का कारे करता भी टी-ेम-सी के लोगों द्वारा उसकी हत्या कर दी जाए यह लोग डेमोक्रेसी की हत्या होते हुए देख सकते हैं मकर अपने एंबिशन की हत्या होते हुए अपनी मात्ता क्वांचा को लुठते हुए नहीं देख सकते हैं मा, माटी और मानूश की बात करती थी मौमता बनर जी मा आज बिलख रही है, रो रही है माटी आज रक्तरंजीत है मानुष की आज हत्या हो चुकी है और ममता जी माफ करिएगा अगर मैं कहूं कि निर्मम मंद पध्याय जी ये सब मूख दर्शक बन के देख रही है तो ये अतिश्युक्ती नहीं होगी ये निर्ममता है ये ममता नहीं है ये डाइमंड हारबर मॉडेल है डाइमंड हारबर जहां से अभिशेक बेनरजी लडते हैं उनकी कॉंस्टिटुएंसी है भाईपो की और जिस प्रकार से वहाँ दादागिरी की राजनिती चल रही है वहाँ काउंटिंग एजेंट भारत्य जंता पार्टी और दूसरे पार्टी के काउंटिंग एजेंटों को छोड़ा तक नहीं जा रहा है ये चारों और बंगाल में ये चल रहा है काउंटिंग एजेंट अगर टीम सी का नहीं है तो 2 किलोमीटर पहले उसे रोका जाता है जिस दिन नोमिनेशन भरने जाता है किसी और पार्टी का कारे करता पहले उसे मारा जाता है डराया जाता है धमकाया जाता है फिर भी अगर नोमिनेशन भर देता है तो उसके लोगों की हत्या की जाती है फिर भी अगर इलेक्शन हो जाता है तो काउंटिंग डे के दिन काउंटिंग एजेंट को वहां घुसने न पताया है कि कई हज्जार लोग बंगाल छोड़के आज शरण में हैं असाम में यह लोग तंत्र है यह लोग तंत्र है मम्तादी मुम्ताजी आपको उत्तर देना होगा क्या ये लोकतंत्र है कि एक राज्य के लोग चुनावी गणना के दिन राज्य छोड़ करके दूसरे राज्य में वो शरण लेते और ये पहली बार नहीं हो रहा है असंबली के चुनाव में भी ठीक इसी प्रकार हुआ था बांगलार गणतंत्र रक्तस्नात एकाने वोट होले मानुशेर प्राण चोले जाए एकाने नियों कानुनेर कुन्न बलाए ने मुख मंत्री निर्मम बंध पद्धाए ओतार परिशद्दार सरकारी आइन के खमता टिके थाकार मेशिनारी बनाई थेन आमी एई विवस्था टिब्र निंदा को रही है धारती जंता पाटी इस पूरे विवस्था की जिस प्रकार से हिंसा हो रही है जिस प्रकार से लोगतंत्र की हत्या हो रही है उसकी तिव्र निंदा करती है